दोस्तों आप बच्पन से ही सुनते आए होंगे कि शेर जंगल का राजा होता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर शेर को जंगल का राजा क्यों कहा जाता है, जबकि जंगल में तो शेर से भी ज्यादा ताकतवर और खतरनाक जानवर हैं, दरसल शेर के परिवार मे शेर और शेरनी दोनों ही मुखिया होते हैं दोनों ही अपने परिवार का पालन पोशन करते हैं लेकिन परिवार को पालने और बच्चों को खाना खिलाने की सारी जिम्मेदारी शेरनी की होती है शेर आलसी होते हैं इसलिए वो शिकार पर नहीं जाते और शेरनिया जुंड बनाकर शिकार के लिए जाती हैं और जब शेरनिया शिकार करने के लिए जाती हैं तब शेर ही बच्चों का खयाल रखते हैं क्यूंकि जंगल के अन्य शिकारी जैसे की लकड़ बगधा, तेंदुआ और चीता जो की काफी शक्तिशाली होते हैं वो शेर के बच्चों को मार डालते हैं इन सबसे बचाने के लिए शेर नी अपने बच्चों को शेर के पास छोड़ कर जाती है और शेर इनकी सुरक्षा करता है इसी जिम्मेदारी के कारण शेर को जंगल का राजा कहा जाता है साथ ही शेर का एटिटीड और उसके लंबे बालों की वज़े से भी उसे जंगल का राजा कहा जाता है